हेलो दोस्तों, मेरा नाम सुभाष है और आप देख रहे हैं Tecnico subhash. दोस्तों, इस दुनिया में अलग-अलग जगह पे बहुत सारी विचित्र घटनाएँ घटती रहती है और एक ऐसी ही विचित्र घटना घटी है अभी दक्षिण अफ्रीका में, जहाँ पर एक बहुत ही, अ, डरावनी घटना घटी है। मैं आपको बताता हूँ घटना क्या है। अगर कैसा लगेगा आपको कि ये सोचकर कि आपकी जीभ पर एक कीड़ा है जो आपकी जीभ को खाकर उसकी जगह ले ले, हमेशा के लिए आपके मुंह में नहीं रहे, डरावना है ना, सोचकर भी डर लगता है। लेकिन यह सच है, जीभ खाने वाले पैरासाइट होते हैं। ये वाकई मछली के मुंह में रहते हैं। हाल ही में एक स्टूडेंट ने ऐसे ही एक मछली को पकड़ा जिसके मुंह में एक पैरासाइट साफ-साफ दिख रहा था। ये पैरासाइट उसकी आधी जीभ खा चुका था। यह मिला है दक्षिण अफ्रीका में। दक्षिण अफ्रीका के केप टाउन के पास स्थित केप अगुलहास में 27 वर्षीय डॉन मार्क्स मछली पकड़ रहे थे। उनके कांटे में एक 6 पाउंड यानी 2.272 किलोग्राम की कंपाउंडर मछली पकड़ी फंसी। जब वे मछली से मुंह से कांटा निकाल लेते हैं तब उनकी जीभ देखकर वे हैरान हो गए, क्योंकि इससे पहले उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं देखा था, जबकि डॉन खुद एक मरीन बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं। कितनी स्ट्रेंज बात है ना दोस्तों। और जब डॉन ने इसकी तस्वीर लेकर अपने प्रोफेसर को भेजी तो प्रोफेसर निको स्मिथ ने कहा कि ये पैरासाइट कारपेंटर मछलियों की गिल में, गिल के रास्ते शरीर के अंदर घुस जाते हैं। इसके बाद वे धीरे-धीरे जीभ को खाकर ख़त्म कर देते हैं। जीभ की जगह खुद चिपक जाते हैं। इससे मछली जो भी खाना खाती है वह उसका हिस्सा पैरासाइट को सीधे-सीधे मिल जाता है। यह पैरासाइट पूरी ज़िंदगी मछली के मुंह में बिताते हैं। जीभ खाने वाले ज़्यादातर पैरासाइट की ज़िंदगी बतौर नर शुरू होती है, लेकिन ये समुद्र में घूम, घूमते रहते हैं और मछली की तलाश में। अब तक जीभ खाने वाले पैरासाइट की 280 प्रजातियां खोजी जा चुकी हैं, लेकिन ये सारी की सारी एक ही मछली की प्रजाति पर हमला करती है। जैसे ही पैरासाइट को लगता है कि उसे सही मछली मिल गई है, वह उसके मुंह में जगह बनाकर जीवन भर के लिए बैठ जाता है। यह पैरासाइट अपनी पंजों से जीभ की नसें काटकर उसमें से खून पीता रहता है। सोच के देखो मछली को कितना दर्द होता होगा। जब पैरासाइट मछली के मुंह में चला जाता है तो वह नर से मादा का रूप ले लेता है। उसका शरीर कई गुना बड़ा जाता है, उसके पंजे और दांत भी बड़े और तेज हो जाते हैं। इस समय ये पैरासाइट आंखों को कोई खास उपयोग नहीं कर पाते, इसलिए ये अक्सर नींद में खोई हुई से लगते रहते हैं। जब मछली जीभ से खाकर ख़त्म हो जाती है, जब मछली की जीभ खा खत्म हो जाती है तो ये जीभ के निचले हिस्से में चिपक जाते हैं। 1983 में के एक रिसर्च पेपर के अनुसार ये पैरासाइट मछली के जीभ का मैनिक, क्या मैकेनिकल काम करते हैं। जब मछली शिकार करती है तब ये शिकारी के मछली के मुंह के ऊपरी हिस्से में दबाकर रखने में मदद करते हैं। इसी दौरान खुद भी खाना खाते हैं। ये दुनिया का इकलौता पैरासाइट है जो अपने शिकार के अंग को खाकर काम करता है।
अगर नर पैरासाइट मछली में आ जाता है तो वह देखता है कि उसमें पहले से ही मादा पैरासाइट तो नहीं है, पूरी ज़िंदगी गिल में ही रहता है। अगर मादा पैरासाइट अगर मछली में पहले से रहती है। कभी कभी ऐसा होता है कि नर पैरा, पैरासाइट मछली के अंदर जाकर मादा पैरासाइट के साथ संबंध बनाता है। वहाँ पैदा होने वाले बच्चे या तो मछली की गिल में ही रहते हैं या फिर वो नए शिकार की खोज में मछली के शरीर से बाहर निकल जाते हैं। जब मछली मर जाती है तब ये पैरासाइट उसके शरीर के अंदर से बाहर निकलते हैं। मरने के बाद भी कुछ दिनों तक ये पैरासाइट उसके सिर या शरीर से बाहरी हिस्से के चिपके रहते हैं। दोस्तों, ये बहुत ही डरावना था और आपको ये स्टोरी सुनकर कैसी लगी? अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।